संकर प्रदेश दादर नगर हवेली मा वदी राहिल मार्ग अकस्मातों ना बनावने अटकावा माटे बिंग ह्यूमन सोसाइटी औने डेटु डेना प्रतिनिती मंड़ले बिंग ह्यूमन सोसाइटी ना आरिफ शेक दर्मेश पंडिया माला कम परेरा अलताफ शेक साइट ना प्रतिनिती मंड़ले पोलिस वड़ा बिके सिंग औने योग्यकार्यवाही करवानी रचुआद ने पगले पोलिस अने वहीवटी कंत्रद्वारा भारे वाहनों उपर समय मर्यादा मुकवाते मेश्ट दारूपी ने वाहन चलावना राओने पकडवा माटे डिटेक्टर मशिन नो उप्यो करवामा आवशे ते हुँ आश्वासन आप योदो एक ही मुद्दा था और वो था ट्राफिक की समस्या और जो एक अन्स्टॉपेबल एक्सिडेंटल जो दुरगटनाएं है वो जो एक अन्स्टॉपेबल सी बन गई है दादरा नगरवली में वो भी खास कर सिल्वासा सहर में और वो भी दुरगटनाएं ऐसी हो रही है जिसमें 90% दुरगटनाओं में लोगों की जान चली जाती है हमारे अनुमान के सबसे इसी साल में सिफ तीन मेहने में 20 से जादा लोग अपनी जान गवा चुके है और पिछले तीन साल की बात करें तो साइद यह आकड़ा 200 के पार जा सकता है हमने पहले भी कई बार ट्राफिक पुलिस से लेकर प्रसासन से लेकर SMC को इस बात क्या आगा किया था कि हमें समय रहते कुछ प्रावधान कर देने चाहिए कोई कारवाई कर लेनी चाहिए या कोई उपाई बना लेने चाहिए ताकि अब लोगों की जाने ना जाए और हम इस पर थोड़ा काबू पाज सके किसी ने किया तो अची हमने किसी ने आठंगे कीटिक्रस लेक लेकर वर कि आद और बोल सकता हूं कि बश्र पर दो साल के चलो ओ बहुत काम अधिकारी है जो आम जंता को सहाब से और इस तरीके से सुनते हैं लुडरे लेने के इंच्रिक्सान अपने दूसरे नीचे के अधिकारियों को भौत अच्छी बात है आज मीटिंग में डियाई जी साथ हमारे दराडे सर एस्पी सर और जई ईस्टी पीओ सर और बाकि सारे ट्राफिक के नरेश पटल और महाजन सर से लेकर सभी पुलिस वाले भी वहाँ मौजुद थे बहुत अच्छी मीटिंग हुई हमारे हमने सारे मुद्दे उनको रखे है जिसमें हेवी वहिकल को प्रवेस बंदी का भी सुजाओ है दिन के समय में कुछ वन वेस बनाने के लिए भी हमने का है एक्सिडेंटल जोन के साइन बॉड लगाने के लिए का है और ड्रिंक एंड राइव रॉंग साइड विदाउट लाइसंस के जो हम लोग खुद लोग जो ये नियम तोडते है उन पर सकते सकत कारवाई भी की जाए पार्किंग जो गलत करता है उसकी भी बात हमने कही है लेकिन हम सिटिजन्स लोग यूथ और एंजियोज मिलकर और साथ में पुलिश डिपार्टमेंट का साथ सहयोग हो तो हम सब मिलकर इस पर थोड़ा कंट्रोल ला सकते हैं काबू ला सकते हैं ड्रिंक एंड राइव का बहुत बड़ा मसला है क्योंकि यहां पर बाहर से जो मीडिया को पता है कि 90 परसंट दुरगटनाय बड़ी और भारी वहानों के साथ दो पईया वहान और चलने वालों की हो रही है तो ऐसे कई सारे मुद्द्ध है और हमें खुशी है और हमें आज ऐसा लग रहा है मैं 100 परसंट नहीं कह सकता हूं क्या एक्षन है और कितने जल अपना इंट्रेस्ट लिया है और जो बाते हमको बोली है वही साबसे हम उमीद कर सकते हैं कि अब इस पर जरूरी कारवाई जरूर होगी और जल्द होगी